असलावलेकूं विल्कम बैक टू मैं यूट्यूब चेनल आज हम अप्टों के साथ हैदरबादी माही खलिया की रेस्पी सेयर करेंगे बोथ रेस्पी है और यहां पर आप इसका लुक देख सकते हैं एक बार खाएंगी आप इसका स्वाद भोलनी पाएंगे चलिए हम इसे बिना दیर के बनाना स्टार्ट करते हैं Maria काली ने के लिए सबसे पहले हम मटन ले लेते हैं तो यहां पर हमने लिया है वन केची मटन मटन कोérence को धोंकर करके हमने इसे छनी में रद दिया था तकि इसका पुरा पानी निकल जाए अब हम इसे मेगनेट कर लेते हैं तो सबसे पहले हम इसमें एड करेंगे वन टिस्पुन भर के यद्रक का पेश्ट लेंगे और यहां पर हमने दो क्यूब लिया है कच्छे पपीते का तो यह खलिया जो ह है अपने टेस्ट के अकोडिक रख सकते हैं जैसा भाते हों कि तूटी स्पुन भर के हम रेट चिले डालेंगे यहां पर आप वो तीखे की कौंड़टी भी कम जादा कर सकते हैं हाफ्टी स्पन हल्दी पाडर डालेंगे सभी मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे कि इस पॉइंट पर डिपेंट करता है कि आपके पास कितना टाइम है आप इसी थाओं मिफि कर लेंगे और यहां पर हम कुछ तड़का लेंगे एACT सूखी लाल मिर्च लेंगे हाफ टीश्पून राई दाना और हाफ टीश्पून जीरा लेंगे यहां पर हम गैस ओन करेंगे और कड़ाई ले लेते हैं कड़ाई में ओएड करेंगे तो हमने यहां पर मस्टड ओएल लिया है सरसो का तेल जब पूरी तरह से गरम हो जाएं इस तरह से धुआ निकलने लगे तब आप उसमें सभी तड़का डाल दें तड़की को यहां पर हम थोड़ी तेर चटकने देते हैं उसकी बाद हम इसमें मेगनेट के वाब मतन डाल देंगे और हाई फ्लेम पर हम मतन को 3-4 मिनट अच्छी तरह से भून लेंगे जब मतन की यहां पर अच्छी तरह से भूनाई हो जाए तब आप इसमें टमाटर एड़ कर लें तिहां पर हमने मिडियम सेज का दो टमाटर लिया है टमाटर को हम इस तरह से स्लाइस में काट लेते हैं अरे मतन में एड़ करेंगे एक बड़ ओर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं पैन में हम कुछ मसाले रोश्ट करेंगे तो सबसे पेल हम ल BIG मुम्फली का दाना सिंग उसे हम रोश्ट करेंगे तक्रीबन ये फोट स्पुन के करीब है तो यहां पर मंफली जो है तक्रीबन 80 परचेंट तक भून चुका है इसी में हम नारियल डाल देते हैं सूखा नारियल पतला पतला हम स्लाइस में काटते हुए डालेंगे इसकी ओपर का जो स्कीन है काला पाठ है अब उससे निकाल सक सकते हैं नारियल को हम बिल्कुल पतला इसलिए काटते हैं ताकि बोथ ही आसानी से ग्राइंट हो सके यहां पर देख सकते हैं अब एक मिनट और हम इसे रोश्ट कर लेते हैं और जब दाने का इस तरह से छिलका निकलने लगे तब हम गेस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे सफेद जीरा और वन एन हाफ डिस्पून हम इसमें एड़ कर लेते हैं सफेद तील इससे जो है माही खलिया में बोथ ही अच्छा सा टेस्ट आता है लोफ लिम पर हम दो मिनट और सभी मसालों को भून लेते हैं यहां पर जो है मसाला अच्छी तरह से करीब हम इसमें और डाल दैते हैं यह कि अनलेफ को जय हुएषहां को ज्यादा पर सॉफ्ट नहीं करना है इंसापन की करीब और मसालों भूल को हमने ठेंदा कर लिया हैं ठेंदा करने के बाद चलए हम से मिक्सी डालें याम पोडर बना लेते हैं अधार आप चाहें तो सारी चीजों को भीगो कर अगर रखेंगे तो भी बहुत ही अच्छी से ग्राइंड होता है यह बटर रोष्ट कर लें उसके बाद आप इसे भीगो हैं और यह माहे खलिया में इमली भी पड़ता है तो यहां पर हमने पांच इमली को भीगो दिया था दो घंटे पहले तो इसका हम पल्प इस पर से निकालते हुए इमली को हम छनी में छान लेते हैं ताकि जो भी उसमें रेशा हो वो निकल जाए और यहां पर लीजे मसाला भी रेडी हो चुका है और हमने पल्प भी निकालकर यहां पर रेडी कर लिया है तो अब हम चलते हैं केस की तरफ यहां यहां पर मटन को भूनते हुए तकरिबन 25 मिनिट हो चुका है और इसी में हम ग्रैंड की मसाले डालेंगे लोफ लेंपर तकरिबन हम 5-6 मिनिट और इसे भून लेते हैं मिक्सी चार में हम बिल्कुल थोड़ा सा पाने डालेंगे जो भी उसमें मसाले लगे हैं वह हम साफ कर लेते हैं यहां पर हम लोफ लेंपर तकरिबन 4-5 मिनिट के लिए कवर करेंगे पांच मिनिट की बाद यहां पर हम लेड हटाएंगे और अब देख सकते हैं माशल आप ब पूरी तरह से सौफ्ट हुआ है कि नहीं वरना पर पीसे 5-10 मिनिट के लिए और कफर कर सकते हैं यहां पर मटन जो पूरी तरह से गल चुका है पूरी तरह से सौफ्ट हो चुका है इस श्टेप पर हम इसमें इमली का पल्प डाल देते हैं जब पीसे सौफ्ट हो तभी तालेंगे बारिक चोप के वाद धनिया पत्य डाल जेते हैं और स्लाइस में कटके वाँ महारी मिर्च टालेंगे जैस की फ्लेम को हम करेंगे बंद और हम इसे करेंगे डिसाओर तो देखा आपने कितना सिंपल है है हैद्रावादी माही खलिया बनाना आई होप कि आज की पसंद आई होगी तो आप लोग भी से ट्राइब करें फैमिली फ्रेंट्स में भी सेयर करें वैसे तो हमारे चैनल पर मटन की बहुत ही सारी रेस्पीज हैं डिस्क्रिप्शन में हम लिंक देदेंगे आप लोग ज़रूर ट्राइब करें और हाँ अगर आ अँड आई तो एड़ियर्स क्वेशस्थर और हिए से फॉडियर्सू आई हैं झाता ह।